इधर भोपाल में सुभाष नगर आरओबी बनकर तैयार हो गया है। जल्द ही यहां पर ट्रैफिक का ट्रायल शुरू हो जाएगा। सिग्नल पर 20 से 30 सेकेंड के लिए ग्रीन लाइट रहेगी। करीब 3 लाख लोगों को आरओबी से फायदा मिलेगा। बता दें कि सबसे ज्यादा पॉश कहे जाने वाला एरिया सुभाष नगर आरओबी बनकर तैयार हो गया है और अब यहां पर सिग्नल पर 20 से 30 सेकेंड तक ग्रीन लाइट रहेगी। करीब 3 लाख लोगों को इसका सीधा लाभ मिलेगा और जल्द ही यहां पर ट्रैफिक का ट्रायल भी शुरू किया जाएगा।
नए शहर से पुराने शहर को जोड़ने वाला सुभाष नगर आरओबी जल्द ही जनता को समर्पित हो सकता है। 40 करोड़ की लागत से इसको बनकर तैयार किया गया है। 690 मीटर इसकी लंबाई है। काफ़ी सुंदर तरीके से आप देख सकते हैं इसको बनाया गया है। काफ़ी सुंदर ब्रिज है ये, जो नए शहर को पुराने शहर से जोड़ता है। तीन लाख की आबादी को इससे फ़ायदा मिलेगा। ये करीब बात करें पंद्रह से बीस महीने पहले ही बनकर तैयार हो चुका है, लेकिन जिस तरीके से मेट्रो प्रोजेक्ट का काम चल रहा है या रेलवे की लाइन यदि बात करें, दूसरी तरफ रेलवे की लाइन भी यहाँ से गुजरी है, तो तमाम तरीके से जो अनुमतियाँ हैं उनके चलते ये इसके काम को हम बोल सकते हैं, इसकी शुरुआत को लेकर बोल सकते हैं, उद्घाटन को बोल सकते हैं। यही कारण है कि कागजी कार्रवाइयों को लेकर ये अटक गया था, लेकिन उम्मीद ये जताई जा रही है कि बाईस नवंबर के बाद इसमें जो है पीडब्ल्यूडी और पुलिस जो है इसमें ट्रायल कर सकती है, ट्रायल रन किया जाएगा। यदि उसमें ये अप्रूव्ड होता है तो उसके बाद ये जनता को समर्पित किया जा सकता है। उम्मीद ये जताई जा रही है कि दिसंबर के शुरुआती महीने या दिसंबर महीने में ये मध्य प्रदेश की मुखिया शिवराज सिंह चौहान जनता को समर्पित कर सकते हैं। इससे यदि फ़ायदे की बात करें तो अशोका गार्डन के इलाके की बात करें, एमपी नगर की बात करें, रचना नगर की बात करें, तो इन इलाकों से आने वाले जो लोग हैं, पिपलानी की बात करें, इन इलाके से जो लोग आते हैं उस उन लोगों को फ़ायदा मिल सकता है, क्योंकि उन्हें ट्रैफिक जाम जैसी स्थितियों का सामना करना पड़, पड़ता है। लंबे अंतराल से इसको इसकी शुरुआत होने की बात की जा रही है, लेकिन एक तरफ रेलवे लाइन की बात करें, दूसरी तरफ मेट्रो प्रोजेक्ट की बात करें, यही कारण है कि ये लगातार अटकता रहा है। लेकिन अब प्रदेश सरकार और जिला प्रशासन मध्य प्रदेश भोपाल की यही कोशिश है कि जल्द से जल्द इससे शुरुआत की जाए, जिससे जो ट्रैफिक जाम जैसी स्थिति बनती है उससे लोगों को निजात मिले। कैमरा पर्सन विजय सेचकर के साथ आकर्ष शर्मा, Bansal News, भोपाल।